याज्ञवल्क्य स्मृति हमारा व्यवहार अध्याय चल रहा है और इसमें कल हमने सीमा विवाद प्रकरण पूर्ण किया था। आज है स्वामी पाल विवाद प्रकरण। प्रारंभ करते हैं इसको। तो स्वामी पाल विवाद प्रकरण में कहते हैं, मासा नष्टौ तु महिषी शस्यघातस्य कारिणी दंडनीया तदर्धन्तुम गौस्तदर्धमजाविकम। देखिए, मासा नष्टौ, देखिए मांस और मांस दोनों में अंतर है। यहाँ पे जब हम मूर्धन्य शाखा उपयोग करते हैं तो इसका अर्थ होता है अन्न वगैरह जो ज़मीन में उत्पन्न होता है। तो अगर किसी की महिषी यानी भैंस, मैं जब महिषी शब्द सुनता हूँ तो मुझे बड़ा, क्योंकि हमारे यहाँ महारानी के लिए भी इसी शब्द का प्रयोग होता है, महिषी, और भैंस के लिए भी महिषी शब्द का प्रयोग होता है। समानार्थक है, संभवतः इसीलिए होता होगा, क्योंकि अगर हम ध्यान से देखें तो दोनों ही अपनी अपनी तरह एक मस्त होते हैं, किसी को किसी की पड़ी नहीं अपने काम में। तो अगर किसी की भैंस खेत में घुस जाती है और वो जो खेती की ज़मीन वगैरह है, शस्यघातस्य, उसमें उगी हुई फ़सल को नष्ट कर देती है, दंडनीया, तो उसके लिए दंड दिया जाता है। तद अर्धंतु गौहु, अगर गाय घुस जाए तो उससे आधा दंड दिया जाएगा। तद अर्धम अजाविकम, और उससे भी आधा दंड दिया जाएगा अगर अजाविकम यानी बकरी वगैरह घुस जाए तो। तो ये व्यवहार प्रकरण चल रहा है और व्यवहार प्रकरण में आप इस तरीके से इसको समझ लीजिए कि आ, सीमा विवाद खत्म हो गया। अब जो पशु वगैरह हैं अगर वो किसी के खेत में चले जाते हैं तो उसका परिणाम क्या आता है, उसके लिए क्या सजाएँ हैं, क्या दंड है, इस सब का स्वामी पाल विवाद प्रकरण में इसकी चर्चा होगी।
तो सबसे पहले ये कहा, माशा नष्ट हो, अगर मांस नष्ट हो जाता है, यानी फ़सल को खा लेती है, कौन? भैंस। शस्य घातस्य, वो शस्य अगर समाप्त हो जाती है। देखिए, फ़सल की भी बात है और घास की भी बात है, दोनों स्थिति में। तो एक रुपए का दंड किया जाएगा, तद अर्धंतु उससे आधा गाय के लिए दंड किया जाएगा और उससे भी आधा दंड जो है वो किया जाएगा अजाविकम, बकरी या जिसको हम भेड़ वगैरह बोलते हैं, ये अगर प्राणी चले जाए तो उससे आधा दंड किया जाएगा। भक्षित्वोपविष्टा नाम यथोक्ताद द्विगुणो दमा। अगर भाई भैंस ने खाया पिया और फिर वहीं बैठ भी गई, हाँ जी बोलिए, चलिए फिर से स्पष्ट कर लेते हैं इसको। यहाँ कह रहे हैं कि मासा नष्टो, मासा कहते हैं अगर कुछ उपज गेहूँ वगैरह या जो भी हो, खाद्यान्न अगर बोया गया है और वो अगर नष्ट होती है, सस्यघात, शस्य कहते हैं हम हरियाली को। कई बार क्या है कि खेत में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हम अपने प्राणियों के लिए, जैसे अपने खाने के लिए इंतजाम करते हैं, ऐसे ही हमारे यहाँ यूपी में करब बोलते हैं, ज्वार बोई जाती है और उसको हरा हरा काटा जाता है, पशुओं को खिलाया जाता है। या हमारे यहाँ गुजरात में घास के ही खेत के खेत छोड़ दिए जाते हैं, पूरे पूरे घे घास ही होती है उन खेतों में। तो अगर किसी की भैंस उसमें चली जाती है और उसको खा जाती है तो एक रुपए का दंड करने का प्रोविजन है। तद अर्धंतु गौ, अगर भैंस की जगह किसी की गाय गई हो तो उससे आधा दंड किया जाएगा, और किसी की बकरी या भेड़ वगैरह चला गया हो तो उससे आधा दंड किया जाएगा। ये इसका प्रोविजन है। अगर मान लीजिए पाँच भैंसें तो पाँच रुपए दंड होगा, पाँच बकरियाँ हैं तो सवा रुपया दंड होगा। ये आप समझ के चलिए, ये इसका विधान किया गया है। भक्षित्वोपविष्टानाम, मान लीजिए उन्होंने खाया पिया और उसके बाद वहीं बैठ और गए, तो इसका परिणाम क्या होगा कि खाने से जितना नुकसान होगा उससे ज्यादा नुकसान वहाँ बैठने के कारण होगा, क्योंकि जहाँ बैठेंगे वो फसल तो बिल्कुल ही दब जाएगी। देखिए, खाई खाई हुई फसल का क्या होता है कि जैसे कोई चीज ऊपर से कटती है ना, तो दोबारा से उसके उगने के कुछ चांस होते हैं, उतनी अच्छी नहीं होगी लेकिन फिर भी उसमें कुछ ना कुछ दाने आ जाएँगे। लेकिन जिसके ऊपर बैठ गए, जिसको दबा दिया, जो टूट गया, बिल्कुल जड़ से खत्म हो गया, या जो बिल्कुल जमीन दोस्त हो गया, उसमें फिर कुछ होने वाला नहीं है। तो वहाँ उससे द्विगुणो दमा, तो जो पहले कहा था उससे डबल दंड किया जाएगा। अब वो भैंस को भी लागू पड़ेगा, गाय को भी लागू पड़ेगा, बकरियों को भी लागू पड़ेगा। सम में साम विवीतेपि खरोष्ट्रम महिषी समम। और इसी प्रकार से खर यानी गधा, उष्ट्र यानी ऊँट, ये भी अगर किसी के खेत में जाते हैं तो भैंस के समान दंड किया जाएगा। तो इसको अच्छी तरीके से समझ लें कि जितना दंड भैंस के लिए है, उतना ही दंड गधे और ऊँट के लिए भी यहाँ पे कहा गया है। यावत शस्यम विनश्येतु, तावत स्यात् क्षेत्रिणः फलम, गोपस्ताड्यस्तु गोमितु पूर्वोक्तम दंडमर्हति। अब देखिए, आगे चर्चा कर रहे हैं, यावत शस्यम विनश्यत, जितना धान्य का नुकसान हो गया है, जितनी फ़सल बर्बाद हो गई है, तो तावत स्यात् क्षेत्रिणः फलम, क्षेत्री को उसके समान रकम मिलनी चाहिए। ध्यान दीजिएगा कि अगर हमारे खेत में किसी की गाय भैंस घुस गई है तो पहले जो कहा था ना कि एक रुपया दंड करना चाहिए, तो वो तो खाली घुसने भर का दंड है। यहाँ क्लियर कर रहे हैं कि दंड कितना होना चाहिए, इस चीज को क्लियर कर रहे हैं। जो मैंने एक रुपया या दो रुपया बोला उस चीज को भूल जाइए। यहाँ क्या कहते हैं, यावत सस्यम विनश्येतु, जितनी सस्य यानी जितना अन्न या फसल, सस्य का अर्थ करेंगे फसल, विनश्येतु नष्ट हो जाती है, तावत स्यात् क्षेत्रिणा फलम, उतना ही क्षेत्रीय को यानी खेत के मालिक को आपको फल वापस देना पड़ेगा। फल देना पड़ेगा यानी उसका जो भी रकम है वो वापस देनी पड़ेगी। गोपस्ताड्यस्तु, और जो गाय चराने गया है या भैंस चराने गया है या बकरी वगैरह चराने गया है, उसको ताड़ना की जाएगी, यानी उसको शारीरिक दंड दिया जाएगा। गोमी तो पूर्वोक्तम दंड मर्हति, लेकिन जो उनका मालिक है, गाय का भैंस का इनका मालिक है, उससे सिर्फ दंड लिया जाएगा, यानी उसको मारा पीटा नहीं जा सकता है, क्योंकि इसमें उसकी गलती नहीं है। गलती जिसकी हो दंड तो उसको मिलना चाहिए। तो गलती तो यहाँ किसकी मानी जा रही है? गलती यहाँ मानते हैं जो गाय चराने वाला है। तो गाय चराने वाला जो है उसको तो ताड़ना का दंड लिखा है, यानी उसकी तो पिटाई होनी चाहिए। और जो गोमी है, गोमी यानी जो उसका मालिक है, प्राणियों का मालिक है, पूर्वोक्तम दंड मर्हति, जो पहले कहा गया है उस प्रकार से उससे दंड लिया जाएगा। अगर मान लीजिए किसी की भैंस घुस गई और थोड़ा सा मुँह मार के चली आई तो एक रुपए का दंड का जो मैंने बात की थी उस तरीके से। लेकिन अगर किसी का ज्यादा नुकसान हुआ तो आप कहें कि ठीक है एक रुपया लगेगा ही लगेगा ना, पेल दो भैंस को अंदर जान दो, चर के आ जाएगी, फिर एक रुपया दंड भर देंगे। तो इसलिए ये कहा कि नहीं, यावत सस्यम विनश्येतु, जितना फ़सल का नुकसान होगा, उतना ही फल देना पड़ेगा। पथिग्राम वितीतांते क्षेत्रे दोषो न विद्यते। अब भाई कुछ खेत ऐसे होते हैं जो बिल्कुल रास्ते के किनारे होते हैं, रोड के किनारे होते हैं। आपने भी कभी ऐसा किया होगा कि गन्ने का खेत हो और खेत के रोड के किनारे हो तो चलते चलते मन हो गया तो आदमी घुस जाता है, एक आध गन्ना तोड़ लाता है, चूसता चूसता निकल लेगा, हैं? चने वने के खेत में बड़ा प्रोविज़न होता है, लोग बड़ा चना तोड़ने के लिए जाते हैं, चने की शाक खाने के लिए। ये गुजरात में कम पाया जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में इसका प्रयोग ज़्यादा होता है। यहाँ जरा प्राणियों के संदर्भ में बात कर रहे हैं, लोगों की बात नहीं चल रही है। पथि ग्राम वितीतांते, अगर बिल्कुल गाँव के बगल में हो या रास्ते के बगल में हो। देखिए, गाँव से सटे हुए खेत में भी ये समस्या है। अगर मान लीजिए कोई जो प्राणी है वो अपने खूंटे से खुला, तो वो क्या होगा कि सीधा दौड़ता दौड़ता पास में खेत है तो वहाँ पहुँच जाएगा। अगर वो वहाँ पहुँच गया तो परिणाम क्या आएगा कि दो चार मुँह तो मार ही देगा। ऐसा तो है नहीं कि वो राह देखेगा कि अभी मालिक आएँगे, हमें परमिशन देंगे नहीं देंगे। तो पथी यानी मार्ग के पास हो, ग्राम यानी गाँव के पास हो, तो ऐसे जो क्षेत्र हैं दोषो न विद्यते, वहाँ अगर प्राणी घुस जाए तो इसका कोई दोष नहीं माना गया है। अकामतः कामचारे चौरवत दंड मरती, लेकिन वो घुसना अकामता है, यानी इरादतन ऐसा नहीं किया गया कि प्राणी को ठीक है जाओ मारा घुमाओ थोड़ा सा, इस तरीके से अगर किसी ने छोड़ा है तो तो चौरवत दंड मरती, तो तो चोर के समान उसको दंड मिलना चाहिए। लेकिन अकामतः अगर ऐसे ही बिना किसी इरादे के और किसी के प्राणी घुस गए हैं तो उसको दंड का न दोषो विद्यते, तो उसमें दोष नहीं माना गया है। लेकिन कामचार्य अगर किसी ने जानबूझ के अपने प्राणियों को अंदर घुसा दिया, भाई रोड के साथ साथ चले जा रहे तो उन्होंने कहा कि जाओ थोड़ा सा चल लो, तो चोरवत दंड मरती, तो उसको चोर के समान दंड दिया जाना चाहिए। महोक्षोत्सृष्ट पशवः सूतिका गंतुकादयः पालो येषां चत्ते मोच्या देवराज परिप्लुता। अब देखिए हमारे यहाँ महोक्ष कहते हैं साण को।
महोक्ष कहते हैं, अगर आपको याद हो, शिव महिमनी स्तोत्र में आता है, शिव जी के पास क्या क्या संपत्ति है उसका वर्णन किया है। महोक्षा खट्वांगम परसुरजनिम भस्म फणिना, यही उनकी संपत्तियाँ हैं। तो वहाँ महोक्ष का अर्थ क्या होता है? नंदी। तो यहाँ भी महोक्ष का अर्थ क्या है? जो शाण वगैरह खुले छोड़े जाते हैं। महोक्षो उत्सृष्ट पशवा, आ, कुछ पशु इस प्रकार के भी होते हैं। यहाँ मोक्ष का अर्थ मैंने आपको शाण कहा, लेकिन ये पाड़ा भी हो सकता है, यानी भैंस के में पाड़ा भी हो सकता है, कुछ इस प्रकार के बकरे वगैरह भी होते हैं, जिनको कि कोई निशान लगा के, दाग बोलते हैं, दाग लगा के उनको छोड़ दिया जाता है। तो यहाँ महोक्ष का अर्थ है साण, उत्सृष्ट पशुआ सूतिका गंतुकादया। अब ये सूतिका गंतुकादया का अर्थ यह है कि जो दूसरे गाय वगैरह को फलित करने के लिए हुआ करते हैं, तो ऐसे देखिए बैल अलग चीज है जो खेत में चलाया जाता है और साण अलग चीज होता है, दोनों में बड़ा अंतर होता है। साण को कभी आप खेत में नहीं चला सकते हैं। जो बैल होते हैं उनको खेत में चलाया जाता है, उनके नाक में बाकायदा क्या बोलते हैं, नाथ डाली जाती है। उसी को कहते हैं कि आगे नाथ न पीछे पगहा, हिंदी की एक कहावत है कि जिसकी नाक में नकेल नहीं पड़ी है, ऊंट को डाली जाती है उसको नकेल बोलते हैं, और जो बैल वगैरह को डाली जाती है उसको नाथ बोलते हैं। तो जो साण होता है उसको ये चीज नहीं डाली जाती है। तो महोक्ष यानी साण, तो ऐसे जो प्राणी हैं जो गाय भैंस वगैरह पशुओं को फलित करने के लिए छूटे होते हैं, वो घूमते रहते हैं, कभी किसी के यहाँ पहुँचे, कभी किसी के यहाँ पहुँच गए। तो पालो एसाम चते मोच्या देवराज परिप्लुता। देवराज परिप्लुता का अर्थ करेंगे कि कई बार किन्हीं देवताओं के नाम पे हम कुछ प्राणियों को, आपने देखा हो तो कभी किसी सांड के पीछे जो है ना एक त्रिशूल जैसा छपा होगा, कभी किसी के पीछे गोला जैसा, तो ये सब चीजें इस प्रकार के प्रोविजन होते हैं। हमारे यहाँ एक बलि चढ़ाने की प्रथा होती है कि इसके नाम पे प्राणियों को छोड़ने की प्रथा होती है। तो जिस देवता के नाम पे छोड़ा जाता है उस देवता के निशान से उसको चिन्हित कर दिया जाता है। तो वो प्राणी जो है, अगर इस प्रकार का कोई प्राणी आ गया है तो भैया आप उसको ते मोच्या, उनको छोड़ ही देना पड़ेगा, आप उनको बंदी नहीं बना सकते। उनको कहीं जैसे नहीं कि किसी के गाय वगैरह आ गए तो आप उनको पकड़ के, हमारे यहाँ गुजरात में तो कहते हैं कि डब्बे, डब्बा में पूरी दी था, मतलब क्या बोलते हैं, यूपी वगैरह में भी इसके लिए कोई शब्द होगा जहाँ इस तरीके के प्राणियों को जाकर के बंद कर दिया जाता है। तो ऐसे प्राणियों को आप पकड़ नहीं सकते, उनको बंद नहीं किया जा सकता, उनको छोड़ देना होता है। यथार्पितान पशून गोपः सायं प्रत्यर्पयेत तथा। अब देखिए यहाँ बात चल रही है कि जो गाय चराने वाला गोप है, वो जिस प्रकार से स्वामी के पास से पशु लेगा, सायं प्रत्यर्पयेत तथा, सायंकाल उसको उसी स्थिति में पशु वापस देने हैं। यानी किसी के यहाँ से वो पाँच गाय लेके गया, दो बछड़े लेके गया, तो पाँच गाय दो बछड़े वापस आने चाहिए। फिर वो कहे कि एक गाय तो कहीं चली गई, चार ही आई वापस और दो बछड़े आए, तो वो चलने वाली बात नहीं है। प्रमाद मृत नष्टास्य प्रदाप्य कृतवेतना। अगर उसके प्रमाद के कारण, उसके आलस्य के कारण कोई मर जाए, कोई नष्ट हो जाए, नष्ट होना यानी खो जाना और मृत यानी मर जाना, तो प्रदाप्य कृतवेतना, तो उसकी तनख्वाह में से वो पैसा काटा जाएगा, उसमें से उसकी रकम ले ली जाएगी। यानी गाय चराने के लिए जो लोग जाते हैं वो मासिक या जो भी है उनका बंधा होता है, उस प्रकार से पैसे लिया करते हैं। तो ये उनकी जवाबदारी है कि जिन पशुओं को वो लेके गए हैं उनको उसी प्रकार से वापस करें। अगर वो उस प्रकार से वापस नहीं करते हैं तो वो उनके उसमें से काटा जाना चाहिए। ये इसका अर्थ हुआ। पाल दोष विनाशे तु पाल दंडो विधीयते अर्धत त्रयोदशपणः स्वामिनो द्रव्यमेव च। देखिए पाल जो चराने वाले होते हैं, देखिए पाल तो पूरी प्रजाति है, उत्तर प्रदेश में शायद गडरिया एक शब्द और प्रयोग होता है, तो ग्वाल बाल अलग चीज है, अहीर लोग अलग होते हैं, ये पाल एक पूरी प्रजाति अलग है। तो यहाँ बाद में ये सारी प्रजातियाँ बन गई, पहले तो कोई भी इस काम को कर सकता था। देखिए बचपन में मैंने भी बड़ी गाय चराई हैं, हमारे यहाँ अब बड़ी लगती हैं क्योंकि अगर कभी दस पाँच दिन भी चले गए तो बड़ा लगता है कि बहुत ही ये काम किया है। हमारे दादा के ज़माने में, हमारे बाबा के ज़माने में हमारे यहाँ पाँच पाँच गाय थी। खैर हमारे यहाँ गाय तो अभी भी आज की तारीख में भी तीन चार गाय वहाँ गाँव में हैं, और भैंस भैंस हमारे यहाँ नहीं रखी जाती है क्योंकि वो फलती नहीं। अगर भैंस आप रख लो तो घर में कोई मर जाएगा या कोई किसी को कुछ नुकसान हो जाएगा, ऐसे कुछ चलता है, तो भैंस तो कभी रखी नहीं जाती है। मुझे याद नहीं है, एक बार खाली एक भैंस लेके आए थे तो इतनी परेशानियां हो गई कि उसको दे दिया कि भैया ले जाओ जिसको ले जानी है, बेचने के लिए भी नहीं गए। और गायें रहती हैं तो बड़ा घर में सुख शांति चैन अमन और बड़ा सुकून रहता है सबको। तो एक गाय तो ऐसी थी, इतनी प्यारी गाय थी कि हम उसके ऊपर चाहे चढ़ जाएं अगर हम चढ़ेंगे तो वो और लेट जाएगी, फिर उसके ऊपर ज़्यादातर ऐसा नहीं हुआ करता गायों के साथ में। गाय स्पर्श से बड़ा बचती हैं, लेकिन बच्चा अगर उसके साथ खेल रहा है तो बड़ी मस्ती में खेला करती थी, बहुत प्यारी गाय थी। कपिला गाय जिसको बोला जाता है, उसी, वही उसकी क्वालिटी थी। कपिला गाय की निशानी क्या होती है कि उसके सींग जो हैं नीचे की तरफ़ झुके होते हैं, उसके सींग ऊपर की तरफ़ नहीं होते हैं और वो सींग हिलते होते हैं। ये कपिला गाय का एक निशानी होती है और ऐसी गाय ज़्यादातर सीधी होती हैं, ऐसा उल्लेख पाया जाता है। अगर हम हाथ देख करके ये बता सकते हैं कि आपका भविष्य क्या है, या हम आपके मस्तक की रेखाएँ देख के ये बता सकते हैं कि आपका भविष्य क्या है, तो ऐसे प्राणियों के भी चिन्ह दिए गए हैं जिनके आधार पे प्राणियों के बारे में भी जाना जा सकता है कि ये प्राणी सीधा है या ये प्राणी ज़्यादा। तो पाल दोष विनाशे तो पाल दंडो विधीयते। अगर पाल का दोष है और इसके कारण विनाश हुआ है, अब देखिए यहाँ तो पशु के विनाश की भी बात आ सकती है और किसी के खेती के विनाश की भी बात आ सकती है। पाल दंडो विधीयते, तो पाल को दंड मिलेगा, यानी जो चराने वाला है उसको दंड दिया जाएगा। अर्धत्रयोदश पणा स्वामिनो द्रव्यमेव चा। अब यहाँ कहा है कितना मिलना चाहिए, तो अर्धत्रयोदश पणा, आधा और तीन और दस यानी तेरह, यानी साढ़े तेरह पण दंड देगा। और स्वामिनो द्रव्य में ऊँचा, जिसकी गाय गई है उसको तो गाय का पैसा मिलेगा और ये दंड किया जाएगा उसके ऊपर। यानी ये चीज और समझिए कि अगर आप अपने कार्य में गड़बड़ी करते हैं तो जो आपसे बिगड़ेगा वो चीज तो आपको देनी ही है और उसके ऊपर से दंड और लगेगा। ये प्रोविजन था। ग्रामे क्षया गोत्रचारो भूमिराज वसेनवा द्विजस्त्रिणैधि पुष्पाणि सर्वतः सर्वदा हरित। हाँ जी, हाँ जी, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए। चलिए देखिए, पण जो है किसी जमाने में, जैसे आज रुपया शब्द का प्रयोग होता है या अमेरिका में डॉलर शब्द का प्रयोग होता है, उसी प्रकार से एक समय था जब पण शब्द का प्रयोग हुआ करता था। और इसको आपको बिल्कुल इसी तरीके से मानना है। कभी टका भी कहा जाता था, आज भी बंगाली में, मेरे ख्याल से उड़ीसा में भी टका बोलते हैं, हैं? रुपया को आज भी टका बोलते हैं। एक कहावत है, अंधेर नगरी हैं गंडू राजा, टका सिर भाजी टका सिर खाजा। तो ये सारे जो उल्लेख हैं, तो ये पण का अर्थ एक रुपया आप इस प्रकार से समझ के चलिए, ठीक है ना। तो साढ़े तेरह रुपए आज की भाषा में अगर बात करें, उस समय पण कहा जाता था, आज रुपया बोलते हैं। ग्रामे छया गोत्रचारो, गाँव के सभी लोग मिलकर के ये निश्चय कर सकते हैं कि गोत्रचारो, गाय के चरने के लिए जमीन रख दी जाए।
भूमि राजवशेन या राजा भी इस प्रकार का प्रोविज़न कर सकता है। फिर से ध्यान दीजिएगा कि राजा भी इस चीज़ का प्रोविज़न कर सकता है और इस चीज़ का प्रोविज़न गाँव के लोग भी मिलकर कर सकते हैं। क्या? कि गोचर भूमि छोड़ दी जाए। हमारे यहाँ गुजरात में बहुत इसका प्रचलन है। यहाँ गोचर भूमि हर गाँव के आसपास कुछ ना कुछ इस प्रकार की भूमि होती है। ये बात अलग है कि आजकल गोचर भूमि पे लोग वह कब्जा कर लिया करते हैं हैं? तो ग्रामे छया गाँव के लोगों की इच्छा से गोत्रचारो जो गोचर भूमि है उसको छोड़ना चाहिए, राजवशेनवा अथवा राजा को ये निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे पशु हैं वो जाएँगे कहाँ, कहीं ना कहीं तो चरने के लिए उनके लिए जगह चाहिए ना, तो वो छोड़नी चाहिए। द्विजस्त्रीणैध पुष्पाणि सर्वतः सर्वदा हरित। अब देखिए, किसी की गाय चली जाए तो दिक्कत, किसी का प्राणी चला जाए तो दिक्कत, लेकिन ब्राह्मण किसी के खेत में घुस जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। ब्राह्मण किसी के भी खेत में से तृण ले सकता है, ईंधन ले सकता है, पुष्प ले सकता है, सर्वतः सर्वदा हरित। सर्वतः यानी कहीं से भी और सर्वदा यानी कभी भी, हरित यानी ले सकता है। तो ब्राह्मणों के लिए स्पेशल प्रोविज़न किए गए हैं कि वो कभी भी कहीं से भी और किसी के भी खेत में जाकर के और उसकी अनुमति के बिना ले सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात, कहीं नहीं लिखा है कि अनुमति के द्वारा वो लें, वो ले सकते हैं। अब देखिए एक जो आज भी इस चीज का प्रयोग होता है, आज कुछ अलग ढंग से है। यहाँ पे धनु शतम परिणाहो ग्रामे क्षेत्रांतरे भवेत। गाँव जो है उसके आसपास सौ धनुष जगह छोड़ देनी चाहिए। एक धनुष का आकार हम कितना समझें? एक धनुष यानी कोई बोलेगा? हम्म, एक धनुष यानी देखिए आप एक चीज समझ के चलिए, 180 डिग्री, नहीं नहीं नहीं, डिग्री की बात नहीं, साइज़ की बात हो रही, लंबाई की बात हो रही है, डिग्री की बात नहीं हो रही है, लंबाई की बात हो रही है कि एक धनुष कितनी जगह होगी। तो आप ये मान लीजिए कि राम जब शिव के धनुष पे प्रत्यंचा चढ़ाने के लिए उसको उठाते हैं तो उसको ऐसे करके झुकाना पड़ता है, ऐसे झुका रहे हैं, यानी वो धनुष राम की हाइट से बड़ा था। जनरली धनुष की जो हाइट होती है वो आप ये मान के चलिए दो गज, कम से कम छह फुट का तो धनुष होगा, पांच छह फुट का, और फिर जितना बड़ा व्यक्ति उपयोग करने वाला, क्योंकि जैसा बड़ा धनुष होगा, जितनी बड़ी तोप उतनी बड़ी मार। तो इस प्रकार से अगर आप देखते हैं तो धनुष का आकार आप ये मान के चलिए कि दो गज, और अगर दो गज मान के चलते हैं तो गाँव के बाहर धनुष शतम परिणाम हो, यानी 200 गज ज़मीन जो है 100 धनुष कहा है तो 200 गज ज़मीन चारों तरफ़ गाँव के आसपास छोड़ देनी चाहिए। 200-200 गज जो गाँव की सीमा है उसके आसपास की इतनी इतनी ज़मीन छोड़ी जानी चाहिए। इसको आबादी भी कहा जाता है। हर बार जब नए सिरे से चकबंदी वगैरह होती है तो गाँव के आसपास की ज़मीन इस प्रकार से गाँव के लोगों के लिए छोड़ी जाती है, तो इसको आबादी कहते हैं। द्वे शते खरवटस्य स्यान नगर से चतुष्शतम। तो ये जो सौ धनुष जगह छोड़ी जाएगी, यानी 200 गज जो जगह छोड़ी जाएगी, ये जोती नहीं जाएगी, या वहाँ खेती नहीं हो सकती। अगर वहाँ कोई खेती कर रहा है तो ये उसका प्रोविज़न नहीं है। फिर उसके खेत में अगर कोई घुस जाता है तो उसके लिए दंड नहीं, आ, कोई दंड का प्रोविज़न नहीं है वहाँ पे। द्वे सते खरवटस्य, अगर खरवट, खरवट बोलते हैं कोई कस्बा वगैरह जिसको आप बोलते हो, जो छोटे तालुका प्लेस वगैरह जिसको आप मान सकते हैं, इस प्रकार की जो जगह होती हैं, तहसील वगैरह हम जिसको कहते हैं, तो अगर ऐसा कुछ है तो वहां पे द्वेशते, यानी यहाँ धनुष शतम था, सौ धनुष था, यहाँ दो सौ धनुष जगह उसके आसपास छोड़ देनी चाहिए। यानी यहाँ चार सौ गज, हम 500 गज का अगर मीटर गिने ना, तो यहाँ लगभग 400 गज जगह, यानी आधा आधा किलोमीटर चारों तरफ परिधि उसकी बढ़ा करके छोड़नी चाहिए। स्यान नगर से चतुर्शतम, और अगर कोई नगर है तो उसके आसपास 400, 400 का मतलब 800, आपकी मन के चलिए कि एक एक किलोमीटर का एरिया, एक एक किलोमीटर चारों तरफ जगह छोड़ के चलनी चाहिए अगर कोई शहर है। अब महानगर की बात यहाँ पे नहीं की गई है, आजकल तो महानगर भी होते हैं। तो इस प्रकार से ये स्वामी पाल विवाद प्रकरण पूरा हुआ। अब ये जो 100 धनुष, 200 धनुष और 400 धनुष जगह छोड़ने की बात की है, इसका अर्थ ये होता है कि इस जमीन में खेती नहीं की जा सकती है, और अगर इस जमीन में कोई खेती वगैरह कर रहा है और उसमें कोई नुकसान होता है तो उसकी नुकसानी किसी को भरने का नंबर नहीं आता है। दूसरी चीज़ें क्या होती है कि उनमें प्लॉटिंग वगैरह हो जाया करती है और नए घर वहाँ बनते हैं आगे, क्योंकि एक परिवार है उसमें दो बच्चे हुए, दोनों बच्चों को अपने अलग अलग घर बनाने हैं, तो इस प्रकार से वो सारी ज़मीन उपयोग हुआ करती थी। तो ये आज भी प्रोविज़न है और ये प्रोविज़न याज्ञवल्क्य स्मृति भी हमें कहती है, उस समय पे भी ये प्रोविज़न था। तो ये एक स्वामी पाल विवाद प्रकरण पूरा हुआ है।